हेलो स्टूडेंट्स, पीछे हमने इस चैप्टर का जो फर्स्ट पार्ट है वो मैंने अपलोड कर दिया है, जिसमें हमने जो स्टार्टिंग में हमने इस चैप्टर को स्टार्ट किया था, जिसमें हमने देखा था कि जो लिटिल ट्रिकी था, डॉग जो था वो अपनी मिस्ट्रेस मिसेस पम्फरे के साथ वॉक पे जा रहा था। वहाँ पे उन्हें रास्ते में मिस्टर हैरियट मिलता है। मिस्टर हैरियट जो है वो उसकी मतलब इतनी ज़्यादा एक्सेसिव फैट थी उस डॉग की, उसको देख के हैरान हो जाता है और वो मिसेस पम्फरे को एडवाइस देता है कि आपको तुरंत खाना बंद कर देना चाहिए, अदरवाइज़ ये डॉग एक दिन गंभीर रूप से बीमार पड़ जाएगा। तो इसके बाद मिस्टर हैरियट सोचता रहता है कि वो दिन दूर नहीं है कि मिस जो मिसेस पम्फरे है वो जल्दी ही मेरे पास कॉल करने वाली है, क्योंकि जो मिस्टर हैरियट है वो कौन था, वो एक वेटनरी सर्जन था, वो एक पशु चिकित्सक था जो कि पशुओं की देखभाल करता था। तो अगला पार्ट हम यहाँ पे डिस्कस करने हैं स्टूडेंट्स। आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके ये ज़रूर बता दीजिए कि ये विजिबिलिटी सही है या इसके लिए हम लाइटिंग का प्रयोग करें, मतलब लाइटिंग अच्छे से यूज़ करें या विजिबिलिटी सही है, क्योंकि जो ये सिस्टम है वो मैं आपको बता दूँ ये मेरा टेम्परेरी है, इसमें मैंने स्टैंड वगैरह कुछ नहीं ले रखा है। अगर किसी भी तरह की क्लियरिंग में कोई प्रॉब्लम है तो प्लीज़ स्टूडेंट्स आप कमेंट करके मुझे बता दीजिए, उसके बाद हम एडजस्टमेंट करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मेरा मेन पर्पज़ है कि हम line to line word to word हम एक्सप्लेनेशन करें बजाय कि दिखावे के। अब वो आपके ऊपर डिपेंड है स्टूडेंट्स, आप कितना समझ पा रहे हैं कितना नहीं, क्योंकि मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि एक वर्ड टू वर्ड मैं बच्चे को समझा पाऊँ, क्योंकि आप सभी स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स हैं, तो आपके लिए वीडियो तभी यूज़फुल रहेगी जब आप लाइन टू लाइन उस चैप्टर को अच्छे से दोबारा आप पढ़ पाओ, समझ पाओ, जैसे कि हम एक क्लासरूम में करते हैं। जैसे हम जब क्लासरूम में पढ़ते हैं लाइन टू लाइन तब हमें वो चैप्टर अच्छे से एक्सप्लेन होता है, बजाय कि मैं पूरी वीडियो में मतलब आपको एक पूरे चैप्टर की एक्सप्लेनेशन एक स्टोरी टाइप में आपको बता दूं, वो आप ज़्यादा अच्छे से नहीं समझ पाएंगे। तो स्टूडेंट्स हम स्टार्ट करते हैं। I had made made my plan in advance, मैंने अपनी योजना पहले ही बना रखी थी। The only way was to get Tricki out of the house for a period, क्योंकि जो मेरी प्लानिंग थी वो ये थी कि ट्रिकी को उस घर से कुछ दिन के लिए बाहर ले जाना होगा। I suggested that he be hospitalised for about a fortnight to be kept under observation. मैंने सुझाव दिया उसकी तरफ कि उसको कुछ दिन के लिए मतलब ऑब्जर्वेशन में रखना होगा, हॉस्पिटल में उसको दाखिल करना होगा। The poor lady almost swooned, बेचारी जो औरत थी वो लगभग बेहोश होने को हो गई थी। She was sure he would pine and die if he did not see her every day. और वो इस बात को लेके श्योर थी कि अगर वो उसे हर दिन नहीं देखेगा तो वो मर जाएगा। But I took a firm line, लेकिन मैंने भी बिल्कुल दृढ़ निश्चय कर लिया था, मैं अपनी बात पर अड़ा रहा। Tricki was very ill, Tricki सच में बहुत बीमार था। And he was the only way to save him. In fact I thought it best to take him without delay. और यही सिर्फ एकमात्र रास्ता था जिससे कि उसे बचाया जा सकता था, तो इसलिए मैंने यही सोचा, बगैर लेट हुए मैंने यही सबसे अच्छा तरीका सोचा। And Followed by Mrs Pumphrey's wailings और फिर मिसेस पम्फ्रे की जो वेलिंग्स थी मतलब उसको, उसकी जो चीख थी, उसको मैंने फॉलो किया, उसे समझा, उसे उत्तम समझा मैंने। और मिसेस पम्फ्रे जो है वो मेरे पीछे पीछे विलिंग वेलिंग्स होता है, जो मतलब रोने की आवाज़ें, विलाप जिसको हम बोलते हैं, विलाप करती हुई मुझे फॉलो कर रही थी। I marched out to the car carrying the little dog wrapped in a blanket. मैं अपनी कार की तरफ चल दिया और उस छोटे कुत्ते को मैंने कंबल में लपेट लिया। The entire staff was roused and maids rushed in and out, bringing his day bed, his night bed. और जो पूरा का पूरा उस घर का जो स्टाफ था, जो जितने भी कर्मचारी थे, नौकर चाकर जितने थे, वो अंदर बाहर भागने लगे। किस लिए? उसके दिन का बिस्तर लेने के लिए, उसके रात का बिस्तर लेने के लिए, उसके फेवरेट कुशन्स, उसके पसंदीदा तकिए थे उनको लेने के लिए, toys and rubber rings, breakfast bowl, lunch bowl, supper bowl. Realizing that my car would never hold all the stuff, फिर मैंने महसूस किया कि इतना कुछ सामान मेरी कार में नहीं आ पाएगा। I started to drive away और मैंने अपनी कार स्टार्ट कर ली। As I moved off Mrs Pumphrey with despairing cry, जैसे ही मैं आगे की तरफ सरका, मिसेस पम्फ्रे जो कि सच में बहुत ज़ोर से रो रही थी, threw an armful of the little coats through the window. उसने अपने हाथ में, अपनी बाजू पे उसने बहुत सारे कोट ले रखे थे, उनको खिड़की में से अंदर फेंक दिया। I looked in the mirror before, पहले जब मैंने शीशे में देखा, मिरर में देखा। I turn the corner of the drive, और जब मैं कोने पे पहुंचा तो मैंने देखा अपने मिरर में, everybody was in tear, हर कोई रो रहा था। Out on the road I glanced down at a pathetic little animal gasping on the seat by my side. और फिर मैंने मतलब रोड पे जब मैं आया तो मैंने अपनी एक नज़र उस छोटे से जानवर पे दौड़ाई जो मेरी बगल में मेरी सीट पे बैठा था। I patted the head, मैंने उसके सिर को थपथपाया। And Tricki made a brave effort to wag his tail, और ट्रिकी ने अपनी पूंछ हिलाने की बहुत कोशिश की। Poor old lad, I said, मैंने कहा बेचारा। You haven't a kick in you but I think I knew a cure for you. मैं जानता हूँ आपके अंदर बिल्कुल भी हिम्मत नहीं है, लेकिन मेरे पास उसका इलाज है, मैं आपको ठीक कर दूंगा। At the surgery the household dog surged round me, और जब मैं सर्जरी में अपने हॉस्पिटल में पहुंचा तो मतलब जो उसकी पशुशाला थी जिसमें वो अपने पेट्स को रखता था वहाँ पे पहुंचा तो the household dog surged around me, जहाँ जो वहाँ पे कुत्ते थे उन्होंने मुझे घेर लिया। Tricki looked down at the noisy pack with dull eyes, और फिर ट्रिकी ने उनकी तरफ अपनी धुंधली आंखों से देखा। एंड when put down, और जब मैंने उसे नीचे लेटा दिया, lay motionless on the carpet, वो कारपेट पे बिल्कुल बगैर हिले डुले बेजान सा पड़ा रहा। The other dogs after sniffing round him for a few second, दूसरे कुत्ते जिन्होंने कुछ सेकंड के लिए उसके चारों तरफ इर्द गिर्द चक्कर लगाए, decided he was an uninteresting object and ignored him. उन्होंने देखा कि ये सच में कोई इन अनइंटरेस्टिंग होता है जिसमें हमारी बिल्कुल भी रुचि नहीं होती, कोई ऐसी चीज़ पड़ी है और उसे इग्नोर कर दिया। I made up up a bed for him in a warm loose box next to the one where the other dogs slept. फिर मैंने उसके लिए एक लकड़ी का बक्सा तैयार किया जिसमें वो सारे कुत्ते लेटे हुए थे, मतलब उन्हीं कुत्तों के पास मैंने उसका एक लकड़ी का बक्सा बना दिया जहाँ पे दूसरे कुत्ते सोते थे। For two days I kept an eye on him. दो दिन के लिए मैंने उसके ऊपर अपनी नज़रें रखी। गिविंग हिम नो फूड, मैंने उसे कोई खाना नहीं दिया। बट प्लेंटी ऑफ वाटर, लेकिन पानी बहुत ज़्यादा दिया। At the end of the second day he started to show some interest in his surroundings. दूसरे दिन उसने अपने आसपास की चीज़ों में इंटरेस्ट दिखाना शुरू किया। And on the third he began to whimper when he heard the dogs in the yard. और तीसरे दिन जब उसने कुत्तों को बगीचे में कुत्तों की आवाज़ें सुनी तो वो भी उनके पीछे पीछे चल दिया। When I open the door, जब मैंने दरवाज़ा खोला, Tricki trotted out and was immediately engulfed by Joe the greyhound. और फिर ट्रिकी जो है वो भी अचानक उछलकर भाग बाहर आया। And was immediately engulfed by Joe the greyhound and his friends. और वो भी जो के पीछे पीछे चल दिया, जो कि वहीं का एक कुत्ता था। After rolling him over and thoroughly inspected him, inspecting him, the dogs moved off down the gardener, garden. उसे इधर उधर लुढ़का के और उसकी पूरी तरह से जांच पड़ताल करके कुत्ते जो है वो गार्डन की तरफ चल दिए। ट्रिकी फॉलोड देम, ट्रिकी भी उनके पीछे चल दिया। Rolling slightly with his surplus fat, अपने अत्यधिक मोटापे की वजह से वो धीरे धीरे चल पा रहा था। Later that day I was present at feeding time, और उस दिन के बाद से मैं उसके खाने के टाइम पे प्रेजेंट होता। I watched while Tristan slopped the food into the bowls, मैं वो भी देखता था जब ट्रिस्टन जो है वो कटोरों में जो बाउल्स थे उनमें वो खाना डालता। There was the usual headlong rush followed by the sounds of high speed eating. वहाँ पे हमेशा जो हाई स्पीड ईटिंग मतलब खाने की जो लपड़ लपड़ की आवाज़ होती है वो आती रहती। Every dog knew that if he fell behind the others he was liable to have some competition for the last part of his meal, क्योंकि हर कुत्ता जानता था कि अगर वो किसी दूसरे से पीछे रह गए तो उन्हें अपने आखिरी भोजन के लिए थोड़ा बहुत कंपटीशन करना पड़ सकता है। तो students remaining part we will discuss in our next video. तो स्टूडेंट्स प्लीज़ आप कमेंट करके ये ज़रूर बताइए कि आपको ये चैप्टर, ये जो सीरीज़ हमने स्टार्ट की है ये कैसे लगती है, कैसी लगी आपको। और प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर उस वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए जो मैं अपलोड करूँगी। और वीडियो देखने के लिए I am very thankful to you. तो थैंक यू स्टूडेंट्स।